दोस्तों, हमारे पास हर महीने खर्च के लिए यानी घर खर्च के लिए कुछ ना कुछ इनकम ज़रूर होती रहती है, लेकिन हम उस इनकम के साथ साथ ये नहीं सोचते हैं कि अगर हम यहाँ पर थोड़ी बहुत बचत करते हैं तो इससे हम अपने लिए एक अच्छा फंड भी बना सकते हैं। महीने के अंदर जो भी पैसे आपके पास आते हैं उसे आप खर्च कर देते हैं, लेकिन उसके अंदर अगर आप ज़्यादा नहीं बारह सौ पचास रुपये यानी साढ़े बारह सौ रुपये सेविंग कर लेते हैं तो दोस्तों एक टाइम पीरियड के अंदर इसी साढ़े बारह सौ रुपये से आप तीन करोड़ चौहत्तर लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। कैसे, आज हम इस वीडियो में ये चेक करेंगे और आपको कैलकुलेशन करके दिखाएंगे और यहाँ पर निवेश करने का तरीका भी बताएंगे। तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल invest adda में। दोस्तों जब निवेश करने की बात आती है तो लोग ये सोचते हैं कि उन्हें लाखों रुपए निवेश करने हैं, लेकिन अब ज़माना बदल चुका है। अब आपके पास लाखों रुपए निवेश करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप थोड़े बहुत पैसे बचत कर सकते हैं तो उसे भी आप निवेश कर सकते हैं। अगर आप बारह तेरह सौ रुपये घर खर्च से बचा लेते हैं तो या तो आप गुल्लक में डाल देते हैं या फिर सेविंग अकाउंट में उस पैसे को रख देते हैं। लेकिन दोस्तों सेविंग अकाउंट में चार से पाँच परसेंट ब्याज दर मिलती है, जबकि अगर आप घर में पैसे बचत करके रखते हैं तो उस पर कोई भी बेनिफिट नहीं मिल पाता है, बल्कि वो किसी ज़रूरत पे खर्च ही हो जाते हैं। लेकिन अगर आप साढ़े बारह सौ रुपये बचाकर निवेश करने का प्लान करते हैं तो इस वक्त Mutual Funds के अंदर sip यानी कि सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। लेकिन अगर आप ये सोचने लगें कि स्टॉक मार्केट के अंदर पैसे को निवेश करके वो पैसा डूब ना जाए, दोस्तों शॉर्ट टाइम के अंदर जैसे भी आपने देखा होगा पिछले एक वीक के अंदर स्टॉक मार्केट के अंदर काफ़ी करेक्शन हुआ है, यानी कि चार से पाँच परसेंट का। तो ऐसे करेक्शन आते रहते हैं। इसका एग्जाम्पल अगर आपको देखना है तो आप किसी भी Mutual Fund प्लान को देखेंगे दो हज़ार बीस लॉकडाउन में, वहां पर कम से कम म्यूचुअल फंड्सों के अंदर तीस से लेकर चालीस परसेंट का रिटर्न माइनस में देखने के लिए मिला था। लेकिन उसके बाद दो साल में जो रिटर्न है वो टू हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा का रहा है। तो दोस्तों इससे हमें ये बात समझ आती है कि हम हमेशा ऐसे फंडों का चुनाव करें जहां पर बड़े-बड़े क्राइसिस को पार करके भी रिटर्न काफ़ी अच्छा मिला है, चाहे से दो हज़ार आठ की आर्थिक मंदी की बात हो या फिर कोरोना लॉकडाउन की। और दोस्तों ऐसे फंडों में अगर आप थोड़े पैसे भी sip के थ्रू निवेश कर देते हैं तो आप एक मैच्योरिटी टाइम के अंदर काफ़ी बड़ा फंड बना सकते हैं। हम भी आपके लिए एक ऐसा ही फंड लेकर आए हैं जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। उससे पहले हमारे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों ये फंड है ICICI Pru technology fund direct plan growth, यानी कि यहाँ पर जो भी पैसा है वो IT sector के अंदर निवेश किया गया है। पिछले छः या सात महीने की बात करें तो IT sector के अंदर काफ़ी प्रेशर देखने के लिए मिला है, लेकिन ओवरऑल अगर हम लॉन्ग टाइम की बात करें तो दोस्तों IT sector के अंदर जो रिटर्न है वो काफ़ी शानदार मिला है। यही वजह है कि इस फंड का एनुअल रिटर्न वो भी कंपाउंड twenty one point six one percent का रहा है, जबकि अगर पिछले पाँच साल की बात करें तो 49%, तीन साल में 21% से ज़्यादा रिटर्न है, जबकि एक साल में भी रिटर्न शानदार एक ग्यारह परसेंट के आसपास है। लेकिन एक महीने में जैसे हमने आपको बताया था स्टॉक मार्केट के करेक्शन की वजह से रिटर्न साढ़े चार परसेंट माइनस में है। लेकिन दोस्तों अगर हम पाँच साल की बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पर कि जो रिटर्न था दो हज़ार बीस कोरोना के टाइम पैंसठ रुपये का एनएवी का प्राइस था, लेकिन लॉकडाउन के बाद इसका एनएवी का प्राइस काफ़ी नीचे आ गया था, लगभग बयालीस रुपए के आसपास। लेकिन उसके दो साल के अंदर यहाँ पर प्राइस 188 के आसपास पहुंच गया था, लेकिन अभी दोबारा से इसने यहाँ पर अपना लो बनाया था लगभग एक सौ छत्तीस रुपये, वापस ऊपर गया था लगभग एक सौ बहत्तर सत्तर रुपये के आसपास, लेकिन अभी फिर करेक्शन है और प्राइस एक सौ इकसठ रुपये के आसपास अभी चल रहा है एनएवी का। यहाँ पर दोस्तों इस Mutual Fund प्लान में आप sip यानी सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के थ्रू हर महीने थोड़े-थोड़े पैसे निवेश कर सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा पैसे भी नहीं है तो आप महीने की सौ रुपये से भी sip स्टार्ट कर सकते हैं। एनएवी का प्राइस एक सौ इकसठ रुपये जैसे हमने आपको बताया था अभी चल रहा है। फंड साइज ग्यारह हज़ार चौवन करोड़ रुपए है। लेकिन दोस्तों हम पहले बात करते हैं कैलकुलेशन की कि कैसे आप यहाँ पर बारह सौ पचास रुपये महीना निवेश करते हैं सेविंग करके, तो इससे आप तीन करोड़ चौहत्तर लाख रुपए का फंड कितने टाइम के अंदर बना सकते हैं। और दोस्तों ये हमारे पास एक sip कैलकुलेटर, बारह सौ पचास रुपये महीना निवेश करेंगे और इक्कीस परसेंट रिटर्न अगर आपको मिल जाता है आने वाले टाइम में, जबकि अभी तक रिटर्न इससे थोड़ा ज़्यादा है। अगर आप पाँच साल तक निवेश करके रखते हैं इस पैसे को तो इसमें sip के थ्रू पिछहत्तर हज़ार रुपये का निवेश करेंगे और इस पैसे पर रिटर्न अट्ठावन हज़ार एक सौ चौंतीस रुपये का होगा, यानी कि पाँच साल में आपके पास एक लाख तैंतीस हज़ार एक सौ चौंतीस रुपये का फंड मिल जाएगा। लेकिन दस साल में तीन लाख साठ हज़ार एक सौ चवालीस रुपये का रिटर्न मिलेगा और डेढ़ लाख रुपए की वैल्यू हो जाएगी पाँच लाख दस हज़ार एक सौ चवालीस रुपये। दोस्तों पंद्रह साल में आप दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये sip के थ्रू निवेश करेंगे साढ़े बारह सौ रुपये महीने के हिसाब से और इसमें तेरह लाख बावन हज़ार सात सौ उनहत्तर रुपये का रिटर्न मिलेगा, यानी कुल मिलाकर आपके पास पंद्रह लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ उनहत्तर रुपये का फंड होगा। लेकिन दोस्तों बीस साल के टाइम पीरियड में तीन लाख रुपए का आप sip के थ्रू निवेश करके तैंतालीस लाख एक हज़ार चौरासी रुपये का रिटर्न बना सकते हैं और इसमें टोटल आपके पास छियालीस लाख एक हज़ार चौरासी रुपये का फंड होगा। लेकिन पच्चीस साल में यहाँ पर तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये sip के थ्रू आप निवेश करेंगे साढ़े बारह सौ रुपये महीने के हिसाब से, इसमें रिटर्न एक करोड़ सत्ताईस लाख सतासी हज़ार पाँच सौ उनसठ रुपये का होगा, यानी पच्चीस साल में आपके पास एक करोड़ इकतीस लाख बासठ हज़ार पाँच सौ उनसठ रुपये का फंड होगा। जबकि तीस साल में साढ़े चार लाख रुपए का निवेश करेंगे sip के थ्रू, जबकि रिटर्न इसमें तीन करोड़ उनहत्तर लाख सत्तावन हज़ार तिरासी रुपये का होगा और यहाँ पर तीस साल में आपके पास तीन करोड़ चौहत्तर लाख सात हज़ार तिरासी रुपये का एक बड़ा फंड होगा। यहाँ पर दोस्तों अगर होल्डिंग की बात करते हैं तो कुल मिलाकर 46 स्टॉक हैं जिनमें पैसे को निवेश किया गया है और सबसे ज़्यादा आईटी सेक्टर के अंदर इन्फोसिस शेयर के अंदर लगभग 27% पैसे को यूज़ किया गया है। इसके अलावा TCS, Bharti Airtel, HCL technology, Tech Mahindra, LTI Mindtree यानी कुल मिलाकर 46 आईटी के स्टॉकों में पैसे को निवेश किया गया है। अगर हम फंड के एक्सपेंस रेशियो यानी खर्चे की बात करते हैं तो यह 0.89% का।
दोस्तों एग्जिट लोड की बात करें यानी पंद्रह दिन से पहले आप जो पैसा निवेश करते हैं उसे निकालते हैं तो एक परसेंट एग्जिट लोड चार्ज देना होता है। टैक्स यहाँ पर बात करते हैं एक साल से पहले तो पंद्रह परसेंट का रिटर्न पर, लेकिन एक साल के बाद यहाँ पर आपको एक लाख रुपए से ज़्यादा प्रॉफिट होता है तो दस परसेंट का टैक्स एल टी सी जी देना होता है। यहाँ पर दोस्तों फंड को मैनेज करें विशव और Sharmila. ICICI Pru mutual fund house की बात करें तो थर्ड नंबर पर रैंक आती है एसेट के हिसाब से चार लाख सत्तर हज़ार छः सौ चवालीस करोड़ रुपए का ए है, यानी इतने पैसे लोगों ने अलग अलग Mutual Fund प्लान के अंदर आईसीआईसीआई Mutual Fund हाउस के साथ निवेश किए हुए हैं और 1993 को यह फंड हाउस स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों आईसीआईसीआई के इस प्लान में अगर आप निवेश करते हैं बारह सौ पचास रुपये महीना sip के थ्रू तो एक मैच्योरिटी टाइम के अंदर आप तीन करोड़ चौहत्तर लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। ये दोस्तों लॉन्ग टाइम ज़रूर है, लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर आपके किसी गोल की तो दोस्तों आप अपना किसी भी गोल को पूरा कर सकते हैं कम से कम पैसे निवेश करके या फिर ज़्यादा पैसे निवेश करके। स्टॉक मार्केट के अंदर शॉर्ट टर्म में थोड़े बहुत लॉसेज ज़रूर दिखाई देते हैं, लेकिन अगर हम लॉन्ग टाइम की बात करें तो Mutual Funds के अंदर रिटर्न आपको कंपाउंड काफ़ी अच्छा मिल जाता है। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।